आज हम बनाने जा रहे हैं bedmi poori auralookisabzi। करारी करारी फूली फूली पूड़ियाँ और साथ ही रस्सेदार स्पाइसी aloo ki sabzi बनाएँगे। ऐसे तो ये यूपी का फेमस फूड है, लेकिन ये पसंद सबको आता है। तो चलिए फिर सबसे पहले हम सब्ज़ी बनाते हैं, जिसके लिए कढ़ाई में सबसे पहले हम एक चम्मच बेसन को भून लेंगे। एकदम लो फ्लेम पर लगातार हमें इसे चलाना है दो मिनट तक। रंग चेंज नहीं करना, बहुत ज़्यादा देर तक भी नहीं भूनना, सिर्फ दो मिनट के लिए भूनना है ताकि कच्चापन निकल जाए। जैसे ये हो जाएगा, बेसन को हम अलग से बाहर निकाल कर रख देंगे। अब सेम कढ़ाई में हम डाल रहे हैं तीन से चार चम्मच तेल। तेल की जगह आप घी भी ले सकते हैं। तेल गरम होने पर डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच हींग, अदरक और हरी मिर्ची ली है, तीन हरी मिर्चें हैं और एक इंच अदरक है, इन्हें मैंने कूट लिया था। अब इन्हें लो फ्लेम पर ही हम लोग एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे, अच्छे से पका लेंगे। लगभग एक मिनट के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे, फ्लेम लो पर रहेगा। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर कलर के लिए और आधा चम्मच नॉर्मल लाल मिर्ची पाउडर स्पाइसीनेस के लिए। लगातार चलाते हुए 10-20 सेकंड के लिए हम मसालों को पका देंगे। याद रखिएगा ये पूरा प्रोसेस लो फ्लेम पर ही करना है। अब इसमें हम डाल देंगे भुना हुआ बेसन जो हमने भून कर पहले ही रख दिया था। बेसन को भी मसालों के साथ लगातार चलाते हुए एक मिनट तक हम और अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। चार टमाटर लिए मैंने, मिक्सी में मैंने उन्हें पीस दिया और अब हम इसमें डाल रहे हैं। इसके साथ ही थोड़ा सा नमक अभी डाल रही हूँ, थोड़ा हम बाद में डालेंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा इसे ढक देंगे, फ्लेम को हम मीडियम पर कर देंगे और तब तक पकने देंगे जब तक तेल जो है मसालों से अलग नहीं हो जाता। इसमें तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा। लगभग चार मिनट के आसपास का टाइम लगा है। मसाला जो है वो अच्छे से पक गया है, तेल जो है मसाले से अलग हो गया है। इस टाइम पर हम इसमें आलू डाल देंगे। उबले हुए आलू हैं, चार आलू है, मीडियम साइज़ कह सकते हैं आप, या मीडियम से थोड़ा छोटा साइज़ ही है आलू का। अच्छे से इस तरीके से आलू को मैश करके डाल देंगे। अब इस मसाले को और आलू को हम बढ़िया तरीके से मिक्स कर देंगे। बहुत झटपट ये सब्ज़ी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। जैसे ही सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाएगा हम इसमें गर्म पानी डाल देंगे तीन कप। इसमें जो तरी होती है यानी कि जो पानी होता है वो ज़्यादा डलता है सब्ज़ी में, इसलिए मैंने तीन कप पानी डाला है। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
थोड़ा नमक पहले डाला था, थोड़ा अभी डाल रहे हैं। एक चम्मच गरम मसाला, खटाई के लिए एक से डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर और इसके साथ ही कसूरी मेथी को थोड़ा क्रश करके डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। जैसे ये मिक्स हो जाएगा, मीडियम फ्लेम पर हम इसे ढक कर कम से कम 10 मिनट तक पकाएँगे ताकि बढ़िया सी इसमें खुशबू आ जाए, तेल जो है वो अलग हो जाए और बढ़िया सी तरी वाली आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाए। तो 10 मिनट हमने इसे पकाया, बहुत बढ़िया से ये पक गई है। थोड़ी सी धनिया पत्ती डालेंगे, मिक्स करेंगे और हमारी स्पाइसी aloo ki sabzi बनकर तैयार है। चलिए अब bedmi poori बनाते हैं, जिसके लिए यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप जो सफ़ेद उड़द की दाल होती है ना, उसको दो घंटे के लिए भिगो दिया था। दो घंटे में अच्छी फूल गई है। तो अब हम इसे मिक्सी में पीसेंगे, लेकिन उसके पहले जितना भी पानी है वो हम अलग कर देंगे। पीसते टाइम पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बहुत ज़्यादा ज़रूरत लगे तो आप एक या दो चम्मच पानी के डाल सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो इसे पीस लेते हैं और ये देखिए हमने पीस कर इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब इस पेस्ट को हम साइड में रख देंगे और चलिए अब आटा लगाते हैं। आटा लगाने के लिए एक कप गेहूं का आटा हमें लेना है। इसमें हम वन फोर्थ कप यानी एक चौथाई कप सूजी मिक्स करेंगे और जो दाल हमने पीस कर रखी थी वो दाल भी हम इसी में ही मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। इसके साथ ही डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। इसके साथ ही मैंने अदरक और हरी मिर्ची ली है, ये मैंने कूट कर ली है। दो हरी मिर्चें हैं, आधा इंच अदरक है। अजवाइन ली है एक चम्मच, इस तरीके से क्रश करके डाल देंगे। इसके साथ ही हींग डाल देंगे एक चौथाई चम्मच, कसूरी मेथी एक चम्मच, इस तरीके से क्रश करके हम डाल देंगे। सारी चीज़ों को अब हम बढ़िया तरीके से एक बार मिक्स कर देंगे। बहुत ही बढ़िया ये पूड़ियाँ बनकर तैयार होती हैं, आपको बहुत पसंद आएंगी। तो सारी चीज़ें जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका हम आटा लगाएंगे। जो पूड़ियों का आटा लगता है वैसे तो हार्ड लगता है, लेकिन ये आटा हमें सेमी सॉफ्ट लगाना है क्योंकि इसमें सूजी है तो सूजी फूलेगी तो आटा बाद में अपने आप ही हार्ड हो जाएगा। तो आटा लगकर तैयार है, इसे ढक देंगे और 10 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, आटा जो है वो अच्छे से सेट हो चुका है। तो इसे एक से दो मिनट के लिए और हम अच्छे से मसल लेते हैं। उसके बाद आटे का थोड़ा सा पोर्शन इस तरीके से हाथ में उठाकर इसकी लोई बना लेंगे, जैसे रोटी पराठे के लिए हम बनाते हैं। चकले पर थोड़ा सा तेल या घी जो भी आप लगाना चाहें वो लगाकर हम इसे अच्छे से बेल लेंगे। जो पूड़ियाँ हैं वो बड़ी या छोटी आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो देखिए पूड़ी हमने यहाँ पर बेल ली है, तेल जो है वो बढ़िया से गर्म हो गया है तो पूड़ी को फ्राई करते हैं। पूड़ी फ्राई करने के लिए जो तेल है वो अच्छा गर्म होना चाहिए, फ्लेम भी हाई पर होनी चाहिए। पूड़ी डालने के बाद उसे हल्का हल्का सा इस तरीके से हम प्रेस करेंगे और उसके बाद हम इसे पलट देंगे। दोनों तरफ से पूड़ी को हम बढ़िया तरीके से फ्राई कर लेंगे। हल्का हल्का सा प्रेस करते रहेंगे तो वो अच्छी फूल जाएगी। तो लीजिए बढ़िया सी फूली फूली करारी करारी bedmi poori aur aloo ki sabzi हमारी बनकर एकदम तैयार है। कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।